Hello guys, welcome back to my YouTube channel Technical Selector. I am Ritesh Maurya.
इस Video में मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या आप भी recharge किए हो और galat number par आपका मोबाइल recharge हो गया है तो कैसे आप उस recharge जो galat number पे हो गया है तो उस पैसे को रिफंड कैसे पाया जाए। लाइक अगर आप अपना बैंक अकाउंट से recharge करते होगे आप PhonePe के थ्रू और आपके बैंक अकाउंट से galat number पे recharge हो गया होगा तो चाहते हो कि उस recharge हुए अमाउंट को 200 300 जो भी आपका recharge का प्लान कर रहे थे, आप अपना मोबाइल recharge कर रहे थे, गलती से किसी और के मोबाइल में recharge हो गया है तो उस पैसे को वापस कैसे लाया जाए, कैसे PhonePe आपको उस पैसे को वापस देगा, क्या क्या प्रोसेस है, कंप्लीट डिटेल में मैं आपको लाइव प्रूफ करके और आपको recharge जो आपका हो गया है उसको कैसे पैसे को वापस ला सकते हो उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। तो गाइस सबसे पहले आपको PhonePe एप्लीकेशन जो है उसको अनइंस्टॉल कर देना है। उसको अनइंस्टॉल करने के बाद लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से इंस्टॉल करके अपना PhonePe Account क्रिएट करके ओपन कर लेना है। तो गाइज आपको PhonePe एप्लीकेशन बनाने के बाद ओपन करने के बाद गाइज आपको हिस्ट्री वाले ऑप्शन पर आना है। और गाइज जैसे ही आप हिस्ट्री वाले ऑप्शन पे आते हो तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो मैं अभी उनचालीस मिनट पहले galat number पे मैं अपना मोबाइल recharge कर दिया हूँ, जो कि 301 रुपया का आप देख सकते हो recharge हो चुका है। तो गाइज अब आपको करना क्या है, करना कुछ नहीं, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो galat number पे मेरा recharge हो चुका है। मैं कोई और नंबर डालना चाह रहा था लेकिन यहाँ पे एक नंबर मिस्टेक की वजह से मेरा 301 रुपया पानी में चला गया है, किसी और नंबर का recharge हो चुका है। लेकिन मैं उनके पास कॉल करके मैं ये भी बताऊंगा कि सबसे पहले आपको करना क्या है, ये आई टू जेड प्रोसेस बताऊंगा और रिफंड कैसे आएगा आपके अपने PhonePe Account से recharge किए होगे तो आपके अपने बैंक अकाउंट में फिर से वापस आ जाएगा 24 आवर्स के अंदर। ये आपको कोई नहीं बताता है। अगर आप 24 आवर्स के अंदर अगर क्लेम कर देते हो, टिकट मिल जाता है, तो गाइज आपका चांसेस 99% रहता है कि आपका galat number पे recharge किया हुआ पैसा आपके अपने बैंक अकाउंट में आ जाएगा। तो गाइज अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हो कॉन्टैक्ट PhonePe सपोर्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। गाइज आपको कॉन्टैक्ट PhonePe सपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप कॉन्टैक्ट PhonePe सपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो कुछ समय तक आपको वेट कर लेना है। और गाइज यहाँ पे आप हेल्प का ऑप्शन देख सकते हो और 24 आवर्स के अंदर ही आपको इस चीज को अप्लाई करना है। गाइज ये आपको कोई नहीं बताता है। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करो और इस Video को लाइक करो और कोई भी डाउट होगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। तो जैसे ही आप कॉन्टैक्ट सपोर्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करते हो
तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो कुछ ही समय तक वेट करोगे तो गाइज देख सकते हो आप अपने मोबाइल नंबर से recharge किए हो, जो कि यहाँ पे देख सकते हो दो सौ निन्यानवे रुपया का recharge हुआ है। PhonePe में दो रुपया एक्स्ट्रा कटता है। तो गाइज सक्सेसफुली recharge हो चुका है, जो कि एयरटेल का ये सिम था और मैं galat number पे यहाँ पे recharge कर दिया हूँ। तो गाइज यहाँ पे अब आपको देखने के लिए मिल रहा है कुछ इस टाइप से, is there anything you need help with you. तो गाइज अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। लाइक देख सकते हो issue with this recharge, offer and reward related, I have a other issue, I want proof payment, GST receipt, I want to रिपोर्ट ऑफ फ्रॉड। तो गाइज इस टाइप के ऑप्शन आते हैं, लेकिन हम लोग को इस सब सारे से मतलब नहीं है। हम लोग को क्या ऑप्शन से मतलब है, यहाँ पे हम लोग को इशू किस लिए हुआ है, इशू विथ दिस recharge से हम लोग को यहाँ पे इशू हो रहा है, यानी कि प्रॉब्लम हो रहा है। तो गाइज आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइज यहाँ पे sure I can help you, could you please tell me more about your issue. तो गाइज यहाँ पे जैसे ही इशू विथ recharge पर क्लिक करते हो तो गाइज ये आपको हेल्प करने के लिए रेडी है। ये बोल रहा है कि आप बता सकते हो आपका इशू क्या है, थोड़ा सा उसको डिटेल में आप बता सकते हो। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन आता है क्या क्या, how to check balance, issue with the, यहाँ पे देख सकते हो received benefit plan, plan benefit not applied. तो गाइज आपको देख लेना है जो भी आपका यहाँ पे प्लान है आपको सिलेक्ट करना, अदरवाइज कोई अगर आपका अलग है तो गाइज आप अलग भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो गाइज जैसे ही मैं अपना issue with the recharge plan benefits पर मैं क्लिक किया तो जिस नंबर से phone Pe बनाए होगे तो वो दिखा देगा I can surely help with your concern, could you please tell me more. तो इसके बारे में आपको खुद और बताना है कुछ यहाँ पे। तो गाइज देख सकते हो एडिशनल और यहाँ पे पैटियल प्लान नॉट रिसीव्ड, यहाँ पे देख सकते हो recharge जो है आपका दोबारा हो चुका है या Wrong number par recharge हुआ है। तो गाइज हम लोग को सेकेंड वाले ऑप्शन सेलेक्ट करना है क्योंकि हम लोग का Wrong number par recharge हुआ है। तो गाइज आपको सेकेंड वाले ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद कुछ समय तक वेट करना है। तो देख सकते हो सॉरी टू नो, यहाँ पे please note that already have a confirmation from the operator that this recharge is successfully. ये जो आ रहा है कि ऑपरेटर की तरफ से कन्फर्मेशन आ गया है और recharge सक्सेसफुली हो गया है। Could you please tell me what exit issue is. तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आपको क्या करना है देखने के लिए मिल रहा है ट्वाइस आपका, यानी कि दोबारा recharge किया हो गलती से या आपका Wrong number par recharge हो गया। तो गाइस हम लोग को Wrong number par recharge हुआ है। तो गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, सेकंड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइस जैसे ही आप सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइस ये बोल रहा है कि मैं आपके सिचुएशन को संभाल सकता हूँ, लेकिन आपने ऑलरेडी रिसीव किया है, अलर्ट आपको भेजा गया था लेकिन आपने सक्सेसफुली recharge कर लिया है। और गाइस कन्फर्म वाले ऑप्शन पर कन्फर्म कर दिया है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे सेकंड में आपको देखने के लिए मिल रहा है आप रिक्वेस्ट कर सकते हो check number carefully before recharging. तो गाइस आपको recharge पर क्लिक करके उससे पहले आपको कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा ऑपरेटर को। देख सकते हो हाउ टू कॉन्टैक्ट ऑपरेटर। तो गाइस इस पर क्लिक करना है लिंक पर। और गाइस अगर लिंक पर क्लिक करोगे तो गाइस यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो आप ऑपरेटर के द्वारा और उनके थ्रू आप बात कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे सबसे फर्स्ट ऑप्शन आपको कहने का मतलब यह है कि सबसे पहले जिनके नंबर पर recharge किए हो तो गाइस उनसे कॉल करना है और कॉल पे बात करना है कि भाई आपके नंबर पे मैं गलती से recharge कर लिया हूँ, थोड़ा सा आपको रिक्वेस्ट करना है, आप मेरे को पैसे वापस कर दो, किसी के द्वारा phone Pe पे रिसीव करा दो या आप recharge करवा दो मेरे नंबर पे, थोड़ा सा रिक्वेस्ट उनके थ्रू करना है। और गाइस अगर ये चीज़ नहीं होता है तो गाइस आपको क्या करना, नो यहाँ पे आपको और भी recharge के बारे में देखने के लिए मिल जाता है। और गाइस यहाँ पे देख सकते हो।
We hope the information was helpful. For further help please reply to the ticket. Ticket आपको दे दिया गया जो कि क्रिएटेड किया गया है सपोर्ट टीम द्वारा। ये 24 आवर्स के अंदर आपको यहाँ पे कांटेक्ट करेगा और आपको रिस्पॉन्ड करेगा और आप व्यू टिकट पर क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हो टॉपअप आप स्क्रीन पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइज यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा व्यू को, यहाँ पे देख सकते हो 24 आवर्स के अंदर आपका जो पैसा अगर वापस होने वाला होगा तो वह आ जाएगा, जो कि देख सकते हो सपोर्ट जो टीम है phone Pe का वो 24 आवर्स के अंदर रिस्पॉन्स करेगा। तो व्यू टिकट पर क्लिक करोगे या ऊपर में व्यू टिकट का ऑप्शन मिल जाता है कहीं से भी, या यहाँ पे व्यू टिकट पर आपको क्लिक करना है या ऊपर में आप देख सकते हो व्यू टिकट का ऑप्शन मिल जाता है, व्यू टिकट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइस जैसे ही आप व्यू टिकट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइस आपको कुछ समय तक वेट कर लेना है। और गाइस जैसे ही आप कुछ समय तक वेट करते हो तो गाइस यहाँ पे एक नया पेज ओपन होता है। तो गाइस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है व्यू टिकट में देख सकते हो इशू विथ recharge, जो कि आपका व्यू टिकट टिकट आईडी मिल जाएगा, जो कि आज देख सकते हो जो डेट है मेरा और इतने में मैं क्लेम किया हूं। तो गाइस यहाँ पे रिसोल्यूशन गिवन देखने के लिए मिल रहा है, स्टेटस आपका सॉल्यूशन हुआ नहीं है, रिसोल्यूशन पर है। तो गाइस जैसे ही आपका सॉल्यूशन हो जाएगा, अगर आपका पैसा वापस होने लायक रहेगा तो यहाँ पे सॉल्यूशन दिखा देगा और आपका पैसा वापस हो जाएगा। गाइस यहाँ पे दो कंडीशन में आपका पैसा वापस होता है। फर्स्ट कंडीशन जैसा कि मैं आपको बता दिया कि व्यू टिकट आपको दे दिया गया है 24 आवर्स के अंदर, जो phone Pe के सपोर्ट टीम है अगर आपका रिफंड कर देता है, सॉल्यूशन कर देता है, तो इस तरीके से आपका पैसा वापस हो सकता है। अदरवाइज गाइज अब आपको करना क्या है, आपको बैक आना है। और गाइज जैसा कि आप देख सकते हो how to contact operator पर, तो ऑपरेटर पर क्लिक करोगे तो गाइज जिस भी सिम के पे आप recharge किए हो galat number पे, तो गाइज यहाँ पे आपका उनका कस्टमर केयर पे आपको कॉल करके वहां से बात करके वहां से भी आप सॉल्यूशन दे सकते हो। या एक और आपको बोनस टिप्स दे रहा हूं जो कि कोई नहीं बताता है। सबसे पहले जैसा कि मैं बताया था कि आपको क्या करना है, जिनके नंबर पर recharge किए हो उनसे कॉन्टेक्ट करना है और कॉल पे बात करके उनसे रिक्वेस्ट करना है। उस तरीके से भी आप क्या कर सकते हो, ये तीनों मेथड को अप्लाई करो और आप अपने जो आपके galat number पे मोबाइल recharge किए हो तो तीनों तरीके से कोई ना कोई तरीके से आपका पैसा वापस आ जाएगा।
I hope कि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच किए होंगे और स्टेप बाय स्टेप देखे होंगे तो आपको सारा कुछ प्रोसेस समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में या मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, ये इंस्टाग्राम पे आ करके बातचीत कर सकते हैं। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो गाइज मिलते हैं ऐसे ही नए और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।